हाय दोस्तों, मैं मनोज सर, सामान्य ज्ञान लूसेंट। तो देखिए दोस्तों, आज का जो टॉपिक है विजयनगर साम्राज्य। <coughs> सॉरी दोस्तों, थोड़ा खांसी आ रही है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हुआ था। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुआ था? 1336 में हरिहर हरिहर एवं बुक्का, हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी, जो पांच भाइयों के परिवार के अंग थे। विजयनगर का शाब्दिक अर्थ है जीत का शहर। इसके बाद देखिए, हरिहर बुक्का ने विजयनगर की स्थापना विद्यारण्य संत से आशीर्वाद प्राप्त की थी। हरिहर एवं बुक्का ने अपने पिता संगम के नाम पर संगम राजवंश की स्थापना की थी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी थी। विजयनगर राज विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? हम्पी थी। विजयनगर साम्राज्य की खंडहर तुंगभद्रा नदी पर स्थित है। इसकी राजधानी तेलुगु है। इसकी राज राजभाषा क्या थी? तेलुगु थी। अगला देखिए दोस्तों, हरिहर एवं बुक्का पहले वारंगल के काकती शासक प्रताप रुद्रदेव के सामंत थे। विजयनगर साम्राज्य पर क्रमशः निम्न वंशों ने शासन किया: संगम, सुलूप, तुलूप, आरबीडू वंश। बुक्का फर्स्ट ने वेदमार्ग वेदमार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि धारण की। हरिहर सेकंड ने संगम शासकों में सबसे पहले महाधिराज की उपाधि दी। हरिहर सेकंड ने क्या किया था? महाधिराज की उपाधि धारण की थी। इटली का यात्री कौन था? निकोलो कॉन्टी। ये कई बार पूछा है कि निकोलो कॉन्टी किसके दरबार में आया था? तो देवराय प्रथम, देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। कौन? इटली का यात्री था। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये क्वेश्चन कई बार पूछा है कि निकोली कॉन्टी सॉरी निको निकोलो कॉन्टी निकोलो कॉन्टी किसके दरबार में आया था? तो देवराय प्रथम के दरबार में आया था। ये क्वेश्चन पूछा कई बार। <clears throat> Devaraya प्रथम ने तुंगभद्रा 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 नदी पर एक बांध बनवाया था। देवराय प्रथम ने क्या किया था? तुंगभद्रा नदी पर एक बांध बनवाया था ताकि जल की कमी को दूर करने के लिए नगर में नहरें ला सके और सिंचाई के लिए उसे हरि हरिद्रा नदी पर बांध बनाया। संगम वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? देवराय द्वितीय था। संगम वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? देवराय द्वितीय था। इसे इमाडी देवराय भी कहा जाता था। फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक अब्दुल रज्जाक देवराय सेकंड के शासनकाल में विजयनगर आया था। इसके अनुसार विजयनगर में पुलिस वालों का वेतन वेश्यालय में वेश्यालय की आय से दी जाती थी। तेलुगु कवि श्रीनाथ ने कुछ दिनों तक देवराय सेकंड के दरबार में रहे। फरिश्ता के अनुसार देवराय सेकंड ने अपनी सेना में 2000 मुसलमानों को भर्ती किया और उन्हें जागीर दी थी। एक अभिलेख में एक अभिलेख में देवराय सेकंड को जगबेटकर जय बेटकर कहा गया। देवराय सेकंड ने संस्कृत ग्रंथ महानाटक सुधानिधि एवं ब्रह्मसूत्र पर भाष्य लिखा। मालिका अर्जुन का प्रणव देवराय भी कहा जाता था।
सालू नरसिंह ने विजयनगर में दूसरे राजवंश सालू वंश की स्थापना की थी। अब देखिए सालू वंश, फिर आता है तुलु वंश। तुलु वंश की स्थापना किसने किया था? वीर नरसिंह ने। दोस्तों देखिए ये दोनों क्वेश्चन पूछा है कि सालुव नरसिंह ने विजयनगर में दूसरे राजवंश सालू वंश की स्थापना की थी। फिर आता है देखिए तुलु वंश। तुलु वंश की स्थापना किसने किया था? वीर नरसिंह वंश। ये भी पीसीएस में एक बार क्वेश्चन पूछ पूछ चुका है कि तुलु वंश की स्थापना किसने किया था? वीर नरसिंह ने किया था, ठीक है ना। और तुलु वंश का महान शासक कौन था? कृष्णदेव राय था दोस्तों। ये कई बार पूछा, ये भी पीसीएस में पूछ चुका है। तुलु वंश का महान शासक कौन था? कृष्णदेव राय था। वह 8 अगस्त 1509 को ईस्वी को शासक बना और सालू तिस्मा कृष्णदेव राय को योग्य मंत्री एवं सेनापति था। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में कृष्णदेव राय को भारत का वास्तविक शक्तिशाली शासक बनाया था। और कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगोस पायस विजयनगर आया था। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये भी पूछ सकता है कि कृष्णदेव के शासनकाल में, अरे कृष्णदेव राय के शासनकाल में कौन विदेशी आया था? तो पुर्तगाली यात्री डोमिंगोस पायस विजयनगर में आया था। और एक क्वेश्चन आपको मैंने अभी अभी बताया था कि देखिए आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है निकोली, निकोलो कॉन्टी किसके दरबार में आया था? देवराय प्रथम के दरबार में आया था। ये कृष्णदेव राय के दरबार में आया था। अब देखिए कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु, कृष्णदेव राय दरबार, दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिसे अष्टदिग्गज कहा जाता था। और उनके सा, उनकी, उसके, उसके शासनकाल को तेलुगु साहित्य का क्लास, क्लासिकल युग कहा जाता था। कृष्णदेव राय ने तेलुगु में अमुत्याल, अमुक्त ल्याद एवं संस्कृत में जाबवंती कल्याणम की रचना की है। यहाँ पर देखिए पांडुरंग महा महात्म्य की रचना और तेनाली रामकृष्ण ने किया था। नागलपुर नामक नए नगर हजारा और विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कृष्णदेव राय ने करवाया था। कृष्णदेव राय की मृत्यु पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हो गई थी और कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज, अभिनव भोज और आंध्र पितामह आदि की उपाधि धारण की थी दोस्तों। तुलु वंश का अंतिम, अंतिम शासक कौन था? सदाशिव था दोस्तों। तुलु वंश का अंतिम शासक कौन था? सदाशिव। राजसी तरांगड़ी या तालिकोटा बन्नी हट्टी का युद्ध तेईस, तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था। इस युद्ध के कारण विजयनगर का पतन हुआ था। विजयनगर के विरुद्ध बने दक्षिण राज्यों के संघ शामिल थे। विजयपुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर इस संयुक्त मोर्चे का नेतृत्व अली आदिल शाह कर रहा था। तालिकोटा के युद्ध में विजयनगर के नेतृत्व में राम राय कर रहा था। विजयनगर के राजाओं और बहमनी के सुल्तानों के ही हित तीन अलग अलग क्षेत्रों में आपस में टकराते थे। तुंगभद्रा को के दोआब में कृष्-, कृष्णा, गोदावरी के कछार और मराठा मराठ वाड्रा प्रदेश में था। तालिकोटा युद्ध के बाद सदाशिव ने तिरुमल के सहयोग से पेनुकोंडा को राजधानी बनाकर शासन करना प्रारंभ किया था। विजयनगर के चौथे राजवंश अराबी अराबिडू वंश की स्थापना तिरुमल ने सदाशिव को अपदस्थ करके पेनकोंडा में किया था। अराबिडू वंश का अंतिम शासक कौन था? रंग थर्ड था। अराबिडू शासक वेकंट वेंकट सेकंड के शासनकाल में वेडयार वेडयार ने 1612 ईस्वी में मैसूर राज की स्थापना किया था। विजयनगर साम्राज्य के प्रशासन की इकाई क्रम घटते हुए क्रम में इस प्रकार था कि प्रांत मंडल, कोट्टम या वलनाडु और जिला को नाडु या मेलग्राम या उरु को ग्राम कहा जाता था। विजयनगर कालीन सेना नायकों को नायक कहा जाता था। ये नायक वस्तुतः ये नायक विजयनगर कालीन सेना नायकों को नायक कहा जाता था। ये नायक वस्तुतः भू सामंत थे जिन्होंने राजा वेतन के बदले अथवा उनकी अधीनस्थ सेना के रख रखाव के लिए विशेष भूखंड दे देता था, जो अमरम कहलाता था। अगला देखिए दोस्तों, आयंगर व्यवस्था। प्रशासन को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए प्रत्येक ग्राम को एक स्वतंत्र इकाई के रूप में संगठित किया गया था। इन ग्रामीण इकाइयों पर शासन हेतु बारह प्रशासकीय अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी, जिनको सामूहिक रूप से आयंगर कहा जाता था। ये अवैतनिक होते थे। इनकी सेवाओं के बदले सरकार इन्हें पूर्णतः लगान लगान मुक्त और कर मुक्त भूमि प्रदान करती थी। इनका पद अनुवांशिक होता था। इस पद इस पद को बेच या गिरवी रख सकता था। ग्राम स्तर की कोई भी संपत्ति इन अधिकारियों की इजाज़त के बगैर न तो बेची जा सकती थी और न ही दान दी जा सकती थी। अगला देखिए दोस्तों, विजयनगर में आने वाले विदेशी यात्री वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये पीसीएस और आईएएस में भी पूछा है और आरओ आरओ में तो पूछेगा ही। निकोलो कोंटी इटली का था, किसके दरबार में आया था? देवराय फर्स्ट के दरबार में आया था। अब्दुल रज्जाक फारस का था दोस्तों, ये देवराय सेकंड के दरबार में आया था। नूनिज पुर्तगाली था, ये अच्युत राय के दरबार में आया था। डोमिंग पायस पुर्तगाली था, ये कृष्णदेव राय के दरबार में आया था। बारबोसा पुर्तगाल, ये कृष्णदेव राय के दरबार में था। कड़िका नामक अयंकार के पास जमीन की क्रय विक्रय से संबंधित समस्त दस्तावेज होते थे। विजयनगर साम्राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत क्या था? लगान। भू राजस्व की दर क्या थी? एक बटे छह भाग था। विवाह कर वर वधु दोनों से लिया जाता था। विधवा से विवाह करने वाले इस कर से मुक्त होते थे। उबाली ग्राम में विशेष सेवाओं के बदले दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि की भूधारण पद्धति थी। रक्त कोडगे युद्ध में सौर का प्रदर्शन करने वाले मृत लोगों के परिवार की परिवार को दी गई भूमि को कहा जाता था। कुटंगी ब्राह्मण मंदिर ब्राह्मण मंदिर या भूस्वामी जो स्वयं कृषि नहीं करते थे, किसानों को पट्टे पर भूमि दे देते थे, ऐसी भूमि को कट्टागी कहा जाता था। वे कृषक मजदूर जो भूमि के क्रय विक्रय के साथ ही हस्तांतरित हो जाते थे, कूदी कहलाते थे। अगला देखिए, विजयनगर विजयनगर का सैन्य विभाग कदाचार कहलाता था और इस विभाग का उच्च अधिकारी दंडनायक या सेनापति होता था। टकसाल विभाग का जो जो जोरी खान कहा जाता था और चेट्टियों की तरह व्यापार में निपुण दस्तकार वर्ग के लोगों को वीर वीर पंजाल कहा जाता था। उत्तर भारत से दक्षिण भारत में आकर बसे लोगों को बड़वा बड़वा कहा जाता था। विजयनगर में दास प्रथा प्रचलित थी। मनुष्यों के क्रय विक्रय को वेश वग कहा जाता था। मंदिरों में रहने वाली स्त्रियों को देवदासी कहा जाता था और इनको आजीविकों के लिए भूमि या नियमित वेतन दिया जाता था। विजयनगर राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर का एक विशिष्ट अभिलक्षण था। विजयनगर की मुद्रा पेगोडा पेगोडा तथा बहमनी राज्य की मुद्रा हुण थी। अगला देखिए दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में तेरह ईस्वी में हसन गंगू ने बहमनी राज्य की स्थापना की और वह अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से सिंहासन पर बैठा और गुलबर्गा गुलबर्गा को अपनी राजधानी बनाया। इसकी राजधा इसकी राजभाषा थी मराठी। अगला देखिए, इसने अपने साम्राज्य को चार प्रांतों में गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर में बांटा था। इसके बाद देखिए, इसकी मृत्यु 11 फरवरी तेरह सौ अट्ठावन को हो गई थी। अलाउद्दीन हसन के पश्चात उसका पुत्र मुहम्मद शाह प्रथम सुल्तान बना और इसके काल में सबसे पहले बारूद का प्रयोग हुआ था। भीमा नदी के तट पर फिरोजाबाद की स्थापना ताजउद्दीन फिरोज ने किया था और फिरोज खगोल खगोल का प्रोत्साहन देता था और उसने दौलताबाद के पास एक वैधशाला बनवाई थी। फरिश्ता के अनुसार फिरोज फारसी, अरबी, तुर्की के अतिरिक्त तेलुगु, कन्नड़ और मराठी भाषा का भी ज्ञाता था। फिरोज शाह बहमनी का सबसे बड़ा कार्य प्रशासन में बड़े स्तर पर हिंदुओं को सम्मिलित करना था। चौल और दब दभोल इसके समय के प्रमुख बंदरगाह थे। शहाबुद्दीन अहमद प्रथम ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से हटाकर बीदर में स्थापित किया। इसने बीदर का नया नाम मोहम्मदाबाद रखा। मोहम्मद थर्ड के शासनकाल में ख्वाजा जा की उपाधि से मोहम्मद गवा को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। मोहम्मद थर्ड के आदेश पर 1412 ईस्वी में 70 वर्ष की अवस्था में मोहम्मद गवा को फांसी दे दी गई थी। महमूद गवा ने बीदर में एक महाविद्यालय की स्थापना कराई और इसका भवन तिल, आ, ती, तीन मंजिला था। इसमें एक हज़ार अध्यापक और एक विद्यार्थी रह सकते थे। उन्होंने भोजन, कपड़ा भी राज्य की ओर से मुक्त कर दिया था। और रियाजुल इंसा नाम से महमूद गवा के पत्रों का संग्रह किया। चौदह सौ सत्तर ईस्वी में रूसी यात्री नितिन बहमनी साम्राज्य की यात्रा पर आया।
इस समय बहमनी राज्य मोहम्मद थर्ड का शासन था। बीजापुर, गुलबर्गा, तारफ में शामिल था। अगला देखिए दोस्तों, कलीम उल्ला। कलीम उल्ला बहमनी वंश का अंतिम शासक था। इसकी मृत्यु के समय बहमनी राज पांच स्वतंत्र राज्यों में बट गया था। इन स्वतंत्र राज्यों से संबंधित इस प्रकार का है बीजापुर। बीजापुर आदिल शाह, यूसुफ आदिल शाह, अहमदनगर निजाम शाही, मलिक अहमद, बरार इमाद शाही, फतेहुल्ला खां इमाद शाह, गोलकुंडा कुतुब शाही, कुलुद्दीन कुतुब शाह। बीदर देखिए बरीद शाही, अमीर अली बरीद। मोहम्मद फर्स्ट के मंत्री सैफुद्दीन गौरी ने केंद्रीय शासन का कार्य कई विभागों में बांटा और आठ मंत्रियों का नियुक्त किया जो इस प्रकार था। वकील सल्तनत दिल्ली के मालिक नायाब के समान, वकील कुल मंत्रियों के कार्य निरीक्षण, अमीर जुमला अर्थ विभाग का अध्यक्ष, वजीर अशरफ विदेश नीति और दरबार संबंधी कार्यों का निष्पादन, नाजीर वह अर्थ विभाग से संबंधित था, पेशवा वकील ए सल्तनत का सहायक था, कोतवाल नगर का मुख्य पुलिस अधिकारी था, सदर जहां न्याय विभाग धर्मदान विभाग का अध्यक्ष था। अगला देखिए, सुल्तान के महल तथा दरबार की सुरक्षा के लिए विशेष अंगरक्षक सैनिक दल था जिसे साक एक खेल कहा जाता था। यह चार भगोया नौबत में विभाजित था जिसके मुख्य अधिकारी सर ए नौबत होता था। बीजापुर के शासक अली आदिल शाह को सूफी कहते थे। अकबर से पहले उसने अपने दरबार में कैथोलिक मिशनरियों को बुलाया था। उसने अपनी पुस्तकालय का अध्यक्ष प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान वामन पंडित को बनाया था। उसके उत्तराधिकारियों ने संस्कृत एवं मराठी भाषा को प्रश्रय देना जरूरी था। इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय को अबला बाबा गरीबों का दोस्त कहा जाता था। उसने किताब ए नौरस नाम की एक पुस्तक की रचना की जिसमें गीतों की विभिन्न रागों से बांध प्रस्तुत किया गया था। उसने नौरसपुर नाम से एक नई राजधानी बनाई और अपनी व्यापक दृष्टिकोण के कारण यह जगत गुरु कहलाता था और उसने विठोबा की उपासना के केंद्र पंढरपुर को अनु, अनुदान दिया। मोहम्मद कुली कुतुब शाह कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे बानवे में हैदराबाद के बीच में चार मीनार बनवाई। इसमें चारों दिशाओं में चार ऊंचे मेहराब हैं जो चार मंजिला हैं, जिनमें से प्रत्येक की ऊंचाई 48 मीटर है। हैदराबाद शहर को कुली कुतुब शाह ने बसाया था और इब्राहिम राजा और गोल गुंबज बीजापुर इमारतों में से सबसे प्रसिद्ध है। इब्राहिम राजा इब्राहिम आदिल शाह का मकबरा था। 1680 में बनाए गए गोल गुंबज का गुंबद इतना विशाल था जितना कि विशाल एक गुंबद कभी नहीं बनाया गया था। इसके सभी अनुपात संगीतपूर्ण थे। चारों कोनों पर बनी ऊंचाई गोलाकार मीनारें इसकी छवि को एक संतुलन प्रदान करती थी। कहा जाता है कि मुख्य कक्ष के एक ओर से फुसफुसाहट की आवाज़ जाए तो उस उसे दूसरे छोर पर सुना जा सकता है। अगला देखिए दोस्तों, स्वतंत्र प्रांतीय राज्य। अब जितने स्वतंत्र प्रांतीय राज्य है तो देखिए पहला क्या है, जौनपुर।
तो जौनपुर की स्थापना किसने किया था? फिरोज शाह तुगलक ने किया था, अपने भाई जूना खा के, जूना खा या मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में किया था। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि जौनपुर की स्थापना किसने किया था? फिरोज शाह तुगलक ने। किसकी याद में? जूना खा। जूना खा किसको बोलते, बोलते हैं? मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक, जौनपुर में स्वतंत्र सरकी राजवंश की स्थापना मलिक सरवर ने किया था। किसने? मलिक सरवर। ख्वाजा जहान को मलिक उस सर्क की उपाधि तेरह सौ चौरानवे में फिरोज शाह तुगलक के पुत्र सुल्तान मोहम्मद ने किया था। जौनपुर के अन्य प्रमुख शासक कौन थे? मुबारक शाह, शमसुद्दीन इब्राहिम शाह, मोहम्मद शाह एवं अंतिम शासक हुसैन शाह। अगला देखिए, लगभग पचहत्तर वर्ष लगभग वर्ष तक स्वतंत्र रहने के बाद जौनपुर में बहलोल, बहलोल लोदी ने कब्जा कर लिया। सरकी शासक के अंतर्गत विशेष इब्राहिम शाह के समय में जौनपुर के साहित्य स्थापत्य कला के क्षेत्र में हुए विकास के कारण जौनपुर को भारत का सिराज के नाम से जाना गया। अटाला देवी की मस्जिद का निर्माण चौदह सौ एक ईस्वी में सरकी सुल्तान इब्राहिम शाह द्वारा किया गया था और अटाला देवी मस्जिद का निर्माण कन्नौज, कन्नौज के राजा विजय चंद्र द्वारा निर्मित अटाला देवी के मंदिर को तोड़कर किया गया था। जामा मस्जिद का निर्माण चौदह सौ सत्तर हुसैन शाह सरकी के द्वारा किया गया था। पीर बोधन नामक सूफी संत इस काल का एक महान संगीतकार था। जंजरी मस्जिद चौदह सौ तीस में इब्राहिम सरकी के द्वारा लाल दरवाजा मस्जिद का निर्माण मोहम्मद शाह के द्वारा चौदह सौ पचास में किया गया था। कश्मीर सुहादेव नामक हिंदू ने तेरह सौ एक ईस्वी में कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना की। तेरह सौ उनतालीस चालीस में कश्मीर में शाह शाहमीर के द्वारा प्रथम मुस्लिम वंश की स्थापना की गई। कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक शाहमीर था, जो शमसुद्दीन शाह मीर के नाम से गद्दी पर बैठा। इसने अपनी राजधानी इंद्रकोट, इंद्रकोट में स्थापित किया था। अलाउद्दीन ने राजधानी इंद्रकोट से हटाकर अलाउद्दीनपुर में स्थापित किया। हिंदू मंदिरों मूर्तियों को तोड़ने के कारण सुल्तान सिकंदर शाह ने बुत सिकन, बुत सिकन कहा गया और चौदह सौ बीस में जैनुल, जैन उल अब्दीन सिंहासन पर बैठा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसकी धार्मिक सहिष्णुता के कारण इसे कश्मीर का अकबर कहा गया, कहा जाता है। ये क्वेश्चन कई बार पीसीएस में भी, आरओ आरओ में भी पूछा गया है कि कश्मीर का अकबर किसको कहा गया है? जैन उल अब्दीन को। इसने जजिया कर हटा दिया था, इसलिए गोवध निषिद्ध कर दिया था, सती प्रथा पर प्रतिबंध हटा दिया था। जैन उल अब्दीन के प्रशासन में अनेक हिंदुओं को ऊंचे पद प्राप्त थे। श्री भट्ट उसका न्याय मंत्री और दरबारी चिकित्सक था। वुलर झील जैनालंका इसके काल की अभियांत्रिक उन्नति का उत्कृष्ट नमूना है।
जैन उल अब्दीन फारसी, संस्कृत, कश्मीरी, तिब्बती आदि भाषाओं का ज्ञाता था। इसने महाभारत और राजत तरंगड़ी को फारसी में अनुवाद कराया। अगला देखिए दोस्तों, बंगाल। बंगाल में देखिए इख्तियारुद्दीन महमूद बिन बख्तियार खिलजी ने बंगाल को दिल्ली की सल्तनत में मिलाया। गयासुद्दीन तुगलक ने बंगाल के तीन भागों में विभाजित किया। लखनौती, कहाँ लखनौती कहाँ पड़ता है? उत्तरी बंगाल। सोनारगांव पूर्व पश्चिम बंगाल। फिर इसके बाद देखिए सतगांव दक्षिण बंगाल। तो 1345 में हाजी इलियास बंगाल के विभाजन को समाप्त करके शमसुद्दीन इलियास के नाम से बंगाल का शासक बना। पंडुआ में अदीना मस्जिद का निर्माण का निर्माण तेरह में सुल्तान सिकंदर शाह ने करवाया था। बंगाल का शासक गयासुद्दीन आजम शाह ने अपनी न्यायप्रियता के लिए प्रसिद्ध था। अलाउद्दीन हसन शाह ने राजधानी पंडुआ से गौड़ स्थानांतरित किया। महाप्रभु चैत चैतन्य अलाउद्दीन के समकालीन था। अलाउद्दीन ने सतपीर नामक आंदोलन की शुरुआत की। मालाधर बसु ने अलाउद्दीन के शासनकाल में श्री कृष्ण विजय की रचना गुड़ गुड़राज खान की उपाधि धारण की। इनके बेटे को सत्यराज खान की उपाधि दी गई। नसरुद्दीन नुसरत शाह ने गौड़, बाड़ा सोना और कदम रसूल मस्जिद का निर्माण करवाया। अगला देखिए दोस्तों, मालवा। अब आते हैं हम लोग मालवा। दिलावर खां। दिलावर खां ने 1401 में मालवा को स्वतंत्र घोषित किया। दिलावर खां का पुत्र कौन था? अलब खां। हुसंग शाह की उपाधि धारण करके 1405 में मालवा का शासक बना। इसने अपनी राजधानी को धारा से मांडू स्थानांतरित कर दिया। मालवा में खिलजी वंश की स्थापना महमूद शाह ने किया था। गुजरात के शासक बहादुर शाह ने मोहम्मद शाह सेकेंड को युद्ध में परास्त करके उसकी हत्या कर दी और मालवा को गुजरात में मिला लिया। मांडू के किले हिंडोला भवन या दरबार हाल का निर्माण हुसंग शाह ने करवाया था। इस किले में सर्वाधिक महत्वपूर्ण दिल्ली दरवाजा। बाज बहादुर शाह रूपमती का महल का निर्माण सुल्तान नसरुद्दीन शाह द्वारा करवाया गया था। जहाज महल का निर्माण गयासुद्दीन खिलजी को मांडू में करवाया था। कुसुमकुल महमूद खिलजी ने फतेहाबाद नामक स्थान पर बनवाया था। अगला देखिए, गुजरात। गुजरात के शासनकाल राजकर्ण को पराजित करके अलाउद्दीन ने बारह सौ सत्तानवे से दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। तेरह सौ इक्यानवे महमूद शाह तुगलक द्वारा नियुक्त गुजरात का सूबेदार जफर खान ने सुल्तान मुजफ्फर शाह की उपाधि ग्रहण करके चौदह सौ सात ईस्वी में गुजरात का स्वतंत्र सुल्तान बना दिया। गुजरात के प्रमुख शासक कौन थे? अहमद शाह, महमूद शाह, बेगड़ा और बहादुर शाह। अहमद शाह ने आसावाल के निकट साबरमती नदी के किनारे अहमद शाह नामक नगर बसाया और पाटन से राजधानी हटाकर अहमद शाह को राजधानी बनाया। गुजरात का सबसे बड़ी प्रसिद्ध शासक कौन था? महमूद बेगड़ा था। महमूद बेगड़ा ने गिरनार के निकट मुस्तफ़ाबाद नामक नगर और चांपानेर के निकट मोहम्मद मोहम्मदाबाद नगर बसाया। मेवाड़ देखिए, अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 में मेवाड़ के गुहिलौत राजवंश के रत्न सिंह को पराजित करके मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। गुहिलौत वंश की एक शाखा सिसोदिया वंश के हम्मीर देव ने मुहम्मद तुगलक को हराकर पूरे मेवाड़ को स्वतंत्र करा लिया। राणा कुंभा ने चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में चित्तौड़ में एक विजय स्तंभ की स्थापना की। खानवा का युद्ध 1527 में राणा सांगा एवं बाबर के बीच हुआ, जिसमें बाबर विजयी हुआ। पंद्रह में हल्दी घाटी का युद्ध प्रताप एवं अकबर के बीच हुआ, जिसमें अकबर विजयी हुआ। मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़गढ़ था। जहांगीर ने मेवाड़ को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। खान खानदेश। तुगलक वंश के पतन के समय फिरोज शाह तुगलक के सूबेदार मलिक अहमद रजा फारूकी ने नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच तेरह सौ बयासी में खानदेश की स्थापना किया। खानदेश की राजधानी बुरहानपुर था। इसकी सैनिक मुख्यालय असीरगढ़ था। 1601 ईस्वी में अकबर ने खानदेश को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। सूफी आंदोलन देखिए, जो लोग सूफी संतों से शिष्टता ग्रहण करते थे उन्हें मुरीद कहा जाता था। सूफी जिन आश्रमों में निवास करते थे उन्हें खान का या मठ कहा जाता था। सूफियों के धर्म संघ बारह और बेसारा में विभाजित था। भारत में चिश्ती और सुहरावर्दी सिलसिले की जड़ें काफ़ी गहरी थी। अगला देखिए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने भारत में चिश्ती सिलसिला की शुरुआत की। चिश्ती सिलसिला का मुख्य केंद्र अजमेर था। चिश्ती सिलसिला के कुछ अन्य महत्वपूर्ण संत थे निजामुद्दीन औलिया, बाबा फरीद बख्तियार काकी और शेख बहरुद्दीन गरीब। बाबा फरीद बख्तियार काकी के शिष्य थे। बाबा फरीद की रचना गुरु ग्रंथ साहिब में शामिल था। बाबा फरीद के दो महत्वपूर्ण शिष्य थे निजामुद्दीन औलिया एवं अलाउद्दीन साबिर। हसरत निजामुद्दीन औलिया ने अपने जीवन काल में दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन देखा था। इनके प्रमुख शिष्य थे शेख सलीम चिश्ती, अमीर खुसरो और अमीर हसन देहाली। अगला देखिए, शेख बहरुद्दीन गरीब 1340 में दक्षिण भारत के क्षेत्रों में चिश्ती संप्रदाय की शुरुआत की और दौलताबाद को मुख्य केंद्र बनाया। सूफियों के सुहरवर्दी धर्म संघ का सिलसिला की स्थापना शेख शिहाबुद्दीन उमर सुहरदी ने की थी, किंतु बारह सौ बासठ में इसके सुदृढ़ संचालन का श्रेय शेख बदरुद्दीन जकारिया को था। इन्होंने सिंध एवं मुल्तान को मुख्य केंद्र बनाया। सुहरावर्दी धर्म संघ के अन्य प्रमुख संत थे जलालुद्दीन तबरीज, सैयद सुर्खजोश बुरहान आदि। सुहरावर्दी सिलसिला ने राज्य के संरक्षण को स्वीकार किया था। शेख अब्दुल्ला सतारी और सत्तारी सिलसिले की स्थापना की थी। इसका मुख्य केंद्र बिहार था। अगला देखिए, कादरी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना सैयद अबुल कादिर अल जिलानी ने बगदाद में किया था। भारत में सिलसिले की प्रवर्तक मोहम्मद गौस थे। इस सिलसिले के अनुयायी गाना बजाने के विरोधी थे। ये लोग शिया मत के विरोधी थे। राजकुमार दारा कादरी सिलसिला के मुल्ला शाह का शिष्य था। नक्शबंदी धर्म संघ या सिलसिला की स्थापना ख्वाजा उबैदुल्लाह ने की थी। भारत में सिलसिला की स्थापना ख्वाजा बाकी बिल्ला ने की थी। भारत में इसके व्यापक प्रचार का श्रेय बाकी बिल्लाल के शिष्य अकबर के समकालीन शेख अहमद सिरहिंदी को था। फिरदौसी सुहरवर्दी सिलसिला का एक शाखा था जिसकी कार्यक्षेत्र बिहार था। इस सिलसिले को शेख शरीफ उद्दीन याह ने लोकप्रिय बनाया और यहीं पे ख्वाजा निजामुद्दीन के शिष्य थे। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद।